चीन का चाल, चरित्र और चेहरा हमेशा से दिखाने के लिए कुछ और रहा है और करने के लिए कुछ और युएस की एक खुफिया रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ है कि रूस-यूकरेन वॉर में चीन सिर्फ दिखावे के लिए निूट्रल रवाया अपना रहा है दरसल वो खौफनाग तरीके से रूस को तकनीकी मदद पोचा रहा है रूस इसका इस्तमाल यूक्रेन के खिलाफ हमले में कर रहा है यूएस के डिरेक्टर आफ नेशनल इंटेलिजन्स के हवाले से CNN की रिपोर्ट की मताबि चीन ना सिर्फ यूक्रेन के खिलाफ मौसको को युद्ध में इस्तमाल में आने वाली तकनीक मुहया करवा रहा है बलकि खतरनाक जंगी हत्यार भी दे रहा है सपोर्ट प्रोवाइड़ बाइद बाइद पिपल्स रिपबलिक ऑफ चाइना टू रश्या नाम के प्रकाशित इस रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन ने मार्च के महीने में 12 मिलियन डॉलर के ड्रोन्स और ड्रोन्स पार्ड रूस को एक्सपोर्ट किये जंगी सामान बनाने वाली चीन की सरकारी कमपनियों की ओर से रूस की सरकारी कमपनियों को बड़ी तादाद में ऐसे सामान निर्याद किये जा रहे हैं जिनका दोहरे मकसद से इस्तेमाल किया जा सकता है चीन रूस को नविगेशन, जैमी और फाइटर जेट से जुड़े पार्ट समेत प्रतिबंदित और विनाशकारी साजो सामान तकनीक उपलब्ध करवा रहा है साल 2021 से सेमी कंड़क्टर से जुड़े निर्यात में भी भारी उच्छा लाया है खुफिया रिपोर्ट के मताबिक चीन यूएस में बने कई सो मिलियन डॉलर के सेमी कंड़क्टर रूस को उपलब्ध करवा चुका है इस तरह से चीन अंतराष्टे प्रतिबंदों को पूरी तरह से नजर अंदाज कर रहा है हाला कि खुफिया रिपोर्ट इस बात को लेकर श्योर नहीं है कि चीन जान बुचकर यूएस को चुनोती दे रहा है या फिर प्रतिबंदों को तोड़ने का कोई छुपा हुआ तरीका इस्तमाल कर रहा है पर ये तो तय है कि फेवररी 2022 से ही यारी रूस यूक्रेन योद शुरू होने के बाद से ही चीन रूस की पार्टनर्शिप तेजी से मजबूत हुई है लेकिन वाशिंग्टन में CNN को दिये इंटर्व्यू में चीनी एमबेसी की ओर से प्रवक्ता लिव पेंग्यू ने खबर को सिरे से खारिज करते हुए कहा कि चीन शांती वारता का हिमायती है और राजनितिक रूप से विवाद को हल करने की कोशिशों में लगा हुआ है और ब्रत्विबंदित है